दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्रूनिंग का 10 दिन के बाद जो फर्स्ट Feeding देना है वो कौन सा Feeding देना है और कौन सा pesticide का भी यूज़ करना है। तो देखिए, अभी मेरा ये सभी प्लांट को मैंने आज से 10 दिन पहले बहुत ही ज़्यादा हार्ड प्रूनिंग कर दिया था सभी rose प्लांट को, और सभी में बहुत ही अच्छा ग्रोथ अभी नए नए पत्ते निकल रहे हैं। ये देखिए, ये मेरा बटन rose का प्लांट है, इसको भी मैंने बहुत ज़्यादा हार्ड प्रूनिंग कर दिया था और ऊपर से मैंने फंगिसाइड दे दिया था। जितने भी प्लांट है सभी में बहुत ही अच्छा ग्रोथ है। देखिए, सभी में नए नए पत्ते आना स्टार्ट हो गया है। इसमें तो एक कली भी आ गया है। ये देखिए कितने सारे नए नए ब्रांच निकल रहे हैं, नए नए पत्ते निकल रहे हैं। ये देखिए कितना मोटा ब्रांच था, इसको भी मैंने ऊपर से कट कर दिया था। ये मेरा सात से आठ साल पुराना ये सब पौधा है, सभी को मैंने बहुत ही ज़्यादा हार्ड प्रूनिंग कर दिया था और एक भी प्लांट मेरा ख़राब नहीं हुआ है, किसी में डाई बैक नहीं लगा है। और मेन जो डाई बैक लगता है वो पानी देने की वजह से लगता है। अगर आपका पानी देने का तरीका सही नहीं है तो आपके प्लांट में अक्सर डाई बैक लग जाएगा। मैं जो पानी देता हूँ तो इसमें पानी ज़्यादा रुकता नहीं है। देखिए ऊपर से ये देखिए कितना सूखा लगता है, ऊपर से जैसे लगता है जी इसमें पानी देने की ज़रूरत है, लेकिन आप अंदर से देखिएगा तो यहाँ देखिए नीचे में नमी है। तो मैं एक एक दिन छोड़ करके तब इसमें पानी देता हूँ। तो आप अगर मिट्टी में लगाए हैं या सिंडर में लगाए हैं, मिट्टी में भी लगाए हैं तो जब तक आप सही से ऊपर से देखिए जो ज़्यादा नमी है तो फिर आपको पानी नहीं देना होगा। लेकिन आप सिंडर में लगाए हैं तो आपको डेली पानी देना होगा। कभी-कभी अगर जो ज़्यादा धूप है तो दो टाइम भी पानी देना होगा। लेकिन मेरा राइस हस्क है, इसमें पानी बहुत, इसमें पानी रुकता नहीं है। होल्ड इसीलिए अभी कर रहा है क्योंकि इसमें ज़्यादा पत्ते नहीं आए हैं। फिर ज़्यादा पत्ते बड़े-बड़े हो जाएंगे, मेरा प्लांट थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो फिर पानी मुझे दिन में एक बार हर हाल में देना पड़ता है, कभी दो बार भी देना पड़ता है। जैसे सिंडर में पानी देते हैं उसी तरह इसमें भी देना पड़ता है। लेकिन इसमें हल्का पानी होल्ड कर रहा है क्योंकि अभी पत्ते ज़्यादा बड़े नहीं हुए हैं और जब तक पत्ता बड़ा नहीं होगा तो पानी को सोखेगा नहीं, वो लेगा नहीं, तो फिर नीचे से पानी इसीलिए पानी रुक जाता है। इसीलिए मैं एक एक दिन छोड़ करके इसमें पानी देता हूँ। और अभी जो आप 10 दिन के बाद अभी देख रहे हैं, ये जितने भी पत्ते आए हुए हैं ये बहुत ही सॉफ्ट होता है, इसमें माइट्स का अटैक नीचे से होता है। तो इसीलिए अभी पत्तों में फुल्ली वाश ही करना है। पानी देने के समय स्प्रे के टाइप फुल्ली प्रेशर से आपको पानी देना है, सारे पत्तों को अच्छी तरीके से धोना है। आपको सिर्फ नीचे से पानी नहीं देना है, जब भी पानी दीजिए फुल्ली प्रेशर से सभी प्लांट को पानी दे दीजिए। आपको जब भी फर्स्ट Feeding करना है, क्योंकि अभी हमको इससे फूल नहीं लेना है, सिर्फ इनके जड़ को डेवलप करना है। अगर आप रिपोर्टिंग किए हैं, इनके जड़ को काटे हैं तो इसके जड़ को भी डेवलप करना है। मैं तो साइड साइड से, जैसे कभी-कभी किसी प्लांट में जैसे साइड से निकाल देते हैं, उसमें भी रट ऊपर का रूट मैं काट करके हटा देता हूँ। तो अभी जब तक इसका जड़ को डेवलप करना होगा और पत्ते को हरा भरा करना होगा, तो इसके लिए जो मैं यूज करता हूँ वो डीएपी का यूज करता हूँ। इसमें अठारह परसेंट नाइट्रोजन है और छियालीस परसेंट इसमें फास्फोरस है। तो नाइट्रोजन मेरा पत्ते को हरा भरा करेगा और फास्फोरस मेरे जड़ को मजबूत करेगा। तो अभी मैं पोटास का यूज़ नहीं करूँगा, सिर्फ मैं डीएपी का यूज़ करूँगा। तो किसी भी प्लांट में आप जब डीएपी का यूज़ करते हैं तो ज़्यादा डीएपी अभी नहीं देना है, मात्र कुछ ही दाने इस तरह करके आपको साइड से दे देना है। ऐसे करके सभी प्लांट में साइड से दे करके मिट्टी को हल्का सा गुराई कर देंगे। इस तरह करके मिट्टी डीएपी देने के बाद इस तरह करके गुराई देंगे, कर देंगे। और जब भी आप डीएपी दीजिएगा, अभी आपको बार बार अभी फर्टिलाइज़र देना है, ज़्यादा तो नहीं देना, कम ही देना है, लेकिन लगभग हफ्ते में दो बार आपको देना है। इसमें कंजूसी नहीं करना है, हफ्ते में दो बार आपको अभी फर्टिलाइज़र देना है डीएपी का। जब ये थोड़ा सा पत्ते बड़े हो जाएंगे, जब इसमें कली आना स्टार्ट हो जाएगा, अब लगेगा जो फूल खिलना, तब मैं पोटास का यूज़ करूँगा। अगर आप सिंडर में लगाए हैं तो अगर आप एनपीके का यूज़ करना चाहते हैं तो बारह इकसठ जीरो, जिसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस हो, जिसमें पोटास नहीं होगा, उस एनपीके को एक ग्राम पर लीटर के हिसाब से आप डेली भी दे सकते हैं या दो दिन दो दिन करके या एक दिन करके गैप करके रेगुलर अभी आपको नाइट्रोजन और फास्फोरस देते रहना होगा। ये देखिए दोस्तों, मैग्नीशियम सल्फेट है, ये एप्सम सॉल्ट, इसको भी अभी देना है। इसको एक बार आपको जड़ में देना है, एक बार आपको स्प्रे करके देना है। एक लीटर का ये मग है, इस तरह करके छोटा सा चम्मच में एक चम्मच मैंने ले लिया और इस तरह करके घोल लीजिएगा। इसको अच्छी तरीके से घोलने के बाद इसको इस तरह करके जड़ के चारों तरफ दे दीजिएगा। एक बार आपको जड़ में देना है, एक बार आपको स्प्रे करके देना है। हफ्ते में दो बार अभी आप इसको यूज कीजिएगा। अगर आप कुछ ही दिन पहले अगर आप रिपोर्टिंग की हैं, मिट्टी में वर्मी कंपोस्ट दे करके तब लगाए हैं, तो फिर अभी आपको वर्मी कंपोस्ट का इसमें इस्तेमाल नहीं करना है। लेकिन अगर आप इसमें वर्मी कंपोस्ट अभी तक नहीं दिए हैं तो ये देखिए वर्मी कंपोस्ट है, एक मुट्ठी लेना है और प्लांट के चारों तरफ इस तरह करके दे देना है और इसको अच्छी तरीके से गुराई कर देना है। अगर आप दस दिन पहले आप जैसे रिपोर्टिंग वगैरह किए हैं, दिए हैं, तो फिर अभी आपको नहीं देना है, लेकिन अगर नहीं दिए हैं तो इसको ज़रूर दीजिएगा। अगर आपका गुलाब सिंडर में लगा हुआ है तो इस तरह करके पानी ले लीजिएगा और एक मुट्ठी इस तरह करके घोल लीजिएगा। वर्मी कंपोस्ट को इस तरह करके घोल लेना है। पानी में घोलने के बाद, अच्छी तरीके से घोलने के बाद ये देखिए प्लांट में ऐसे चारों तरफ आपको दे देना है।
इसको हफ्ते में एक बार दीजिएगा तो भी सफिशिएंट है। आपको बार बार इसको वर्मी कंपोस्ट को नहीं देना है, हफ्ते में एक बार देना है। अब माइट्स के बारे में बात कर लेते हैं। अभी जो नए नए पत्ते आते हैं उसका माइट्स का अटैक बहुत ज़्यादा होगा, इसीलिए इसमें स्प्रे करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके लिए मैं ये ऑर्गेनिक का एक्जोरस यूज़ करता हूँ। ये थ्रिप्स और माइट्स में बहुत ही अच्छा वर्क करता है, इसीलिए मैं इसका यूज़ करता हूँ। अगर एक ओ माइट के नाम से आता है, वो भी माइट्स के लिए आता है, उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। या आपके बगल में जो भी नर्सरी है वहाँ से भी आप उससे पूछ करके एक अच्छा सा pesticide लेकर के आपको स्प्रे करते रहना। और सप्ताह में अभी दो बार करना है, क्योंकि अभी नए पत्ता में बहुत ज़्यादा माइट्स का अटैक होगा, इसलिए सप्ताह में दो दिन यूज कीजिए, हर चार दिन के बाद आपको स्प्रे करते रहना है। ये देखिए एक लीटर का मैंने मेरा स्प्रे का बोतल है। अभी जो मैं लूँगा तो एक ग्राम पर लीटर के हिसाब से अभी आपको नहीं लेना, एक ग्राम से कुछ कम ही लेना है, ज़्यादा नहीं लीजिएगा, क्योंकि अभी सॉफ्ट पत्ता है, अभी नए नए पत्ता निकल ही रहा है, इसीलिए अभी आपको ज़्यादा नहीं लेना है। बस इतना सा हल्का सा हम लेकर के एक लीटर पानी में इस तरह करके घोल लेंगे। उसके बाद आपको अच्छी तरीके से इस तरह करके स्प्रे कर देना है सभी प्लांट में, जितने भी हैं सभी प्लांट में इस तरह पानी भी जब देते हैं तो प्रेशर के साथ इस तरह करके पानी दीजिएगा और स्प्रे भी कीजिएगा तो सभी प्लांट में आपको इस तरह करके हर चार दिन पर स्प्रे करते रहना, ताकि माइट्स का अटैक नहीं हो और आपका प्लांट हेल्दी हो। माइट्स का अटैक हो जाने के बाद प्लांट को पत्ते को खा लेता है, फिर प्लांट हेल्दी नहीं हो पाता है, इसीलिए इसमें स्प्रे करते रहिएगा। ये देखिए दोस्तों ऑर्गेनिक, ये देखिए सीवीड है एक्सट्रैक्ट, इसको भी इफ़को कंपनी का है, इसको भी वन ग्राम पर लीटर के हिसाब से सभी प्लांट में देना है। ये ज़रूरी नहीं है जो हमको इसको देना ही है तभी वर्क करेगा। gardening को आसान बनाइए दोस्तों, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास है तो इसको दीजिए, नहीं है तो आपको नहीं देना है। सिर्फ आपको वर्मी कंपोस्ट और सिर्फ डीएपी आप दीजिएगा अभी तो भी सफिशिएंट है, उसके अलावा आपको अभी कोई किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। इसको भी वन ग्राम पर लीटर के हिसाब से इस तरह करके ले लेंगे और एक लीटर पानी में इस तरह करके घोल लेना है। ये गुलाब में बहुत ही अच्छा वर्क करता है। इसको भी इस तरह करके घोल करके आपको इस तरह करके प्लांट में दे देना है। और फर्स्ट फिटिंग में अभी आप, आप कुछ नहीं करना है, इस तरह करके सिर्फ आप पानी का ख्याल रखिएगा, सिर्फ पानी अच्छी तरीके से दीजिएगा तो भी आपका गुलाब बहुत ही अच्छा खूबसूरत खिलेगा। और एक साथ सभी गुलाब जब आएंगे तो बहुत ही अच्छे खूबसूरत लगेंगे। एक तो पानी का ध्यान रखना है और स्प्रे का, क्योंकि माइट्स का अटैक को रोकना बहुत ही ज़रूरी होता है। अभी सबसे ज़्यादा अभी जो माइट्स का अटैक होता है उसको सिर्फ रोक लीजिएगा तो ठीक है।
ये देखिए एक चीज़ दिखाता हूँ दोस्तों, ये देखिए मेरा ना, मैं इंग्लिश रोज़ का कटिंग लगाया था। ये देखिए बहुत ही अच्छा ग्रोथ किया है, इसमें किसी तरह का ग्राफ्टेड नहीं किया है, किया हूँ। इसके लिए भी मैं वीडियो बना रहा हूँ कि इंग्लिश रोज़ का कटिंग मैं तो नहीं लगाता था, लेकिन इसको लगा करके देखा, इसीलिए इस बार ये देखिए सारे जितने भी यहाँ पर हैं, ये सारे इंग्लिश रोज़ का मैंने कटिंग लगाया है। एक कटिंग यहाँ देखिए, ये मिनिएचर वाले का लगाया था, वो भी बहुत ही अच्छा ग्रोथ कर रहा है। ये दोनों कंटेनर में मेरा देसी रोज़ का गुलाब है और इस कंटेनर में मेरा इंग्लिश रोज़ का गुलाब है। अगर अभी बहुत ही अच्छा सीज़न चल रहा है दोस्तों, अभी आप गुलाब की कटिंग आसानी से लगा सकते हैं। ये लगाने का वीडियो भी बहुत जल्दी आ रहा है। वैसे भी मेरा चैनल में गुलाब की कटिंग को किस तरह लगाया जाता है उसके बारे में दिया हुआ, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं जो इनकी कटिंग को बहुत ही आसानी से आप भी लगा सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आने वाला जितना भी वीडियो होगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। Thank you दोस्तों।